ये विविध प्रश्नावली का प्रश्न लेते हैं, प्रश्न क्रमांक चौदह। मैं प्रश्न पढ़ दे रहा हूं। प्रश्न क्रमांक चौदह देखिए, निम्नलिखित प्रकार से समुच्चय शून्य कॉमा एक कॉमा दो कॉमा तीन कॉमा चार कॉमा पाँच में एक द्विआधारी संक्रिया स्टार परिभाषित कीजिए। A star B is equal to A plus B यदि A plus B is less than six तथा A plus B minus six यदि A plus B is greater than or equal to six. फिर कहते हैं सिद्ध कीजिए कि शून्य इस संक्रिया का तत्समक अवयव है तथा समुच्चय का प्रत्येक अवयव A is not equal to zero व्युत्क्रमणीय है। इस प्रकार कि सिक्स माइनस ए ए का प्रतिलोम है। आइए बच्चों इसको हम हल करते हैं। इसको हम दो विधियों से हल कर सकेंगे। पहला विधि है संक्रिया सारणी द्वारा और दूसरा विधि है जनरल एलिमेंट मेथड, व्यापक अवयव विधि। एक ही सवाल को हम दो तरीके से समझ सकते हैं। अब आपको ध्यान रखने बच्चों कि संक्रिया सारणी बनाकर समझाना सरल लगता है आपको या फिर एलिमेंट्री जनरल एलिमेंट मेथड से सरल लगता है, ये आपको समझना है। हम एक ही सवाल को इन दोनों विधि से समझेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए मान लेते हैं समुच्चय ए बराबर शून्य कॉमा एक कॉमा दो कॉमा तीन कॉमा चार कॉमा पाँच। चूंकि संक्रिया star such that A cross A tends to A, तब संक्रिया स्टार द्विआधारी होगा। ये परिभाषा को ध्यान रखने बच्चों कि एक दिए गए संक्रिया द्विआधारी कब होगा, जब संक्रिया such that A cross A tends to A मिले, यानी इसका इनपुट क्रमित युग्म के रूप में होता है और आउटपुट दिए गए समुच्चय का ही अवयव मिलना चाहिए। यहां पर ए स्टार बी किस प्रकार परिभाषित है, A star B is equal to A plus B यदि A plus B is less than six और A star B is equal to A plus B minus six यदि A plus B is greater than or equal to six. तो बच्चों हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, संक्रिया सारणी में जाने से पहले ए क्रॉस ए निकाल लेना चाहिए, क्योंकि ए क्रॉस ए इसके बीच में जो संक्रिया है, ठीक है, वो संक्रिया लगाते हैं। तो संक्रिया यहाँ पर ध्यान रखना है, ए संक्रिया बी दो रूप में परिभाषित है, इसको ध्यान रखना है। एक है A star B equal to A plus B लेना है जब उनका योग छः से कम हो, और दूसरा ए स्टार बी का मान A plus B minus six लेना है जब उनका योग छः या छः से ज़्यादा हो, इसको समझना है। तो बच्चों एक दो मैं समझाता हूँ, बाकी को आप समझने का प्रयास करेंगे। Zero star zero is equal to क्या होगा? कहता है इसका मान ए प्लस बी होगा जब A plus B less than six होगा तब। तो जीरो प्लस जीरो कितना होता है? जीरो, और जीरो छः से कम है इसलिए जीरो ही लेंगे। जीरो स्टार वन दोनों को जोड़ो कितना आता है? जीरो प्लस वन वन, इसलिए वन लेंगे। ठीक इसी प्रकार से zero star two is equal to two, क्योंकि zero plus two is equal to two जो छः से कम है। Zero star three is equal to three, zero star four is equal to four, क्योंकि zero plus four is equal to four, क्योंकि four is less than six. ठीक इसी प्रकार से zero star five is equal to five, क्योंकि zero plus five is equal to five जो कि छः से कम है। ठीक है, इस प्रकार से हम आगे बढ़ते जाते हैं। One star zero is equal to one, one star one is equal to two, one star two is equal to three, one star three is equal to four, one star four is equal to five. अब one star five is equal to क्या होगा ये सीखना है। वन स्टार फाइव, तो पहले आप इनको जोड़ के देखिए और जोड़ कर देखना क्या है कि क्या इसका मान छः से कम आता है या फिर छः या छः से ज़्यादा आता है, ये देखना है। तो वन प्लस फाइव कितना होता है? सिक्स। तो दूसरा जो इसका कथन है A plus B is greater than equal to six, तब हमको लेना है A plus B minus six लेना है। तब वन स्टार फाइव क्या हो जाएगा? One star five is equal to one plus five minus six हो जाएगा। ध्यान दे बच्चों यहाँ पर one star five is equal to one plus five minus six, और जिसका मान सरल करने पर आता है शून्य। तो ये ध्यान रखना है। ठीक इसी प्रकार से two star zero is equal to two, two star one is equal to three, two star two is equal to four, two star three is equal to five, two star four. अब फिर यहाँ पर देखना है टू स्टार फाइव, तो टू स्टार फाइव यानी टू प्लस फाइव कितना हो रहा है? सेवन हो रहा है, यानी छः से ज़्यादा है, तो आपको दूसरा वाला कथन लेना है। Two star five is equal to two plus five minus six.
तो two plus five minus six मतलब सेवन माइनस सिक्स यानी वन। ठीक इसी प्रकार से आगे बढ़ते जाते हैं। Three star zero three three star one four, three star two five, three star three शून्य, three star four is equal to one, three star five is equal to two, four star zero is equal to four four star one is equal to five, four is, four star two is equal to zero. यहाँ पर भी आप समझ सकते हैं क्या आ रहा है बच्चों, फोर स्टार टू मतलब फोर प्लस टू कितना आ रहा है, सिक्स। सिक्स आने पर हम द्वितीय कथन का इस्तेमाल करेंगे, A plus B minus six, तो four star two is equal to four plus two minus six यानी six minus six is equal to zero. ठीक है, इसी प्रकार से आगे बढ़ जाते हैं। Four star three is equal to one, four star four is equal to two, four star five is equal to three, five star zero is equal to five, five star one is equal to zero, five star two is equal to one, five star three is equal to two, five star four is equal to three, five star five is equal to four. बच्चों यहाँ पर जो स्टार है वो द्विआधारी संक्रिया का एक प्रकार का संकेत है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब इन सबको ऑब्जर्व करिए और देखिए क्या मिल रहा है। स्पष्ट है कि संक्रिया से प्राप्त अवयव यानी आउटपुट समुच्चय ए के ही अवयव हैं। आप देख लीजिए, कहीं पर भी देख लीजिए, समुच्चय ए के अवयव कहाँ से कहाँ तक है, शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो ये जितने भी हम संक्रिया लगाकर जो आउटपुट प्राप्त किए हैं इन्हीं में से कोई न कोई है, इससे हटकर कोई भी अवयव नहीं है। इससे स्पष्ट होता है कि यह संक्रिया द्विआधारी है। तो ये जितनी बात है उसको हम संक्रिया सारणी में पुट कर देंगे। आप देखिए संक्रिया सारणी देखिए, आप स्क्रीन पे देखिए संक्रिया सारणी, लेफ्ट अपर कॉर्नर पे आपको संक्रिया स्टार को लिखना है, फिर उसके सीध में पंक्ति में इस समुच्चय ए के अवयव को क्रम से लिख दीजिए, लिख दीजिए शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और इसके नीचे स्तंभ में लिख दीजिए शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब हमें आउटपुट के लिए ये जो लाल कलर का जो बॉक्स दिख रहा है इसमें आउटपुट को रखना है। ठीक है, ऊपर जो संक्रिया प्राप्त किए हैं उसको आपको पुट कर देना है, और हम डायरेक्ट भी पुट कर सकते हैं, ऊपर जो लिखे हो वो लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट यहाँ पर संक्रिया सारणी में मेंशन कर सकते हो। Zero star is equal to zero, zero star one is equal to one, zero star two is equal to two, zero star three is equal to three, zero star four is equal to four, zero star five is equal to five.
ठीक, अब वन के साथ करेंगे संक्रिया। One star zero is equal to one, one star one is equal to two, one star two is equal to three, one star three is equal to four, one star four is equal to five, one star five is equal to zero. ठीक इसी प्रकार से हम बाकी को मेंशन करेंगे। ठीक है बच्चों, अब इसकी विशेषता देखिए। पहला विशेषता देखिए, सारणी को गौर से देखो, जो रेड कलर के अंदर है वो आउटपुट वाला जो टेबल है उसको देखना है। सारणी की सभी प्रविष्टियां दिए गए समुच्चय ए के ही हैं। आप देख लीजिए, शून्य से लेकर पाँच तक ही दिख रहे हैं यहाँ, उसके अलावा कहीं और यानी पाँच से कोई बड़ी संख्या नहीं है, शून्य से कोई छोटी संख्या नहीं है। ठीक है, तो पहली चीज आपको देखने को मिला कि जो संक्रिया सारणी में सारी प्रविष्टियां दिए गए समुच्चय के ही हैं, अतः यह द्विआधारी संक्रिया को दर्शाता है। और यह भी देखने को मिल रहा है कि प्रविष्टि में प्रत्येक अवयव एक पंक्ति अथवा एक स्तंभ में केवल एक ही बार आया है, ये भी देख लीजिए। तो निश्चित रूप से यह एक द्विआधारी संक्रिया को दर्शाता है। दूसरा देखिए आप, चूंकि सारणी की प्रथम पंक्ति सबसे ऊपर की पंक्ति के एवं प्रथम स्तंभ सबसे बाईं ओर के स्तंभ के संपाती दिख रहा है। आप देखने का प्रयास करें, सारणी की प्रथम पंक्ति, प्रथम पंक्ति किसको मानना है? ये जो आउटपुट का जो सारणी है, है ना, यानी सबसे ऊपर की पंक्ति छोड़ दो और सबसे बाएं की स्तंभ को छोड़ दो, जो बच रहा है वो सब आउटपुट के लिए सारणी है। तो आप देख रहे हैं सारणी की प्रथम पंक्ति सबसे ऊपरी पंक्ति के एवं प्रथम स्तंभ सबसे बाईं ओर के स्तंभ के संपाती है और दोनों कहां पर मिल रहे हैं? शून्य पर मिल रहे हैं। इसलिए इस द्विआधारी संक्रिया स्टार के लिए समुच्चय ए में तत्समक अवयव ई का मान शून्य है, जो तत्समक अवयव की परिभाषा ए स्टार ई बराबर ए को संतुष्ट करता है। इस प्रकार से सिद्ध हुआ। अब हम तीसरी बात लेते हैं इसका। पहली बात कौन सी हो गई? द्विआधारी संक्रिया है कि नहीं है। दूसरी बात कौन सी हो गई? उसका तत्समक अवयव का अस्तित्व है कि नहीं। यदि तत्समक अवयव का अस्तित्व है तो तत्समक अवयव का मान कितना होगा। अब तीसरा हम ये प्रत्येक अवयव व्युत्क्रमणीय है या नहीं। तो अब देखिए आप, चूंकि तत्समक अवयव शून्य है जो संक्रिया सारणी के प्रत्येक पंक्ति तथा प्रत्येक स्तंभ में मौजूद है। आप संक्रिया सारणी गौर से देख, देखें बच्चों, शून्य जो है प्रत्येक पंक्ति तथा प्रत्येक स्तंभ में दिख रहा है। आप अच्छे से देखिए, तत्समक अवयव शून्य जो है प्रत्येक पंक्ति तथा प्रत्येक स्तंभ में मौजूद है। इसका मतलब है समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव व्युत्क्रमणीय है। प्रत्येक अवयव के व्युत्क्रम को हम लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो आप यहाँ पर तत्समक अवयव सारणी के आधार पर नोट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए व्युत्क्रम अवयव को लिखते हैं। Zero star zero is equal to zero है, इसलिए जीरो का इनवर्स जीरो। फिर देखिए one star five is equal to zero, सारणी में देखते जाए गौर से, one star five is equal to zero, इसलिए वन का इनवर्स यानी व्युत्क्रम फाइव है। Two star four is equal to zero, इसलिए टू का व्युत्क्रम four. Three star three is equal to zero, इसलिए थ्री का व्युत्क्रम three. Four star two is equal to zero, इसलिए फोर का व्युत्क्रम टू। और five star one is equal to zero, इसलिए फाइव का व्युत्क्रम वन। अब आप देख सकते हैं वन फाइव का व्युत्क्रम है और फाइव वन का व्युत्क्रम है। ठीक इसी प्रकार से टू फोर का व्युत्क्रम है और फोर टू का व्युत्क्रम है, जो परिभाषा A star A inverse is equal to E को संतुष्ट करता है। ठीक है बच्चों, अब हम इसका दूसरा भाग लेते हैं। वन का व्युत्क्रम फाइव। ठीक है बच्चों, वन का व्युत्क्रम क्या निकालें ऊपर, पाँच। पाँच को कैसे लिखा जा सकता है, सिक्स माइनस वन लिख सकते हैं। दो का व्युत्क्रम चार, ऊपर देखते जाएं, दो का व्युत्क्रम चार प्राप्त किए हैं तो चार को कैसा लिखा जा सकता है, सिक्स माइनस टू। तीन का व्युत्क्रम तीन, तीन को कैसे लिख सकते हैं, सिक्स माइनस थ्री लिख सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से फोर का व्युत्क्रम टू है जिसे हम सिक्स माइनस फोर लिख सकते हैं, और ऐसे ही फाइव का व्युत्क्रम एक है जिसको हम सिक्स माइनस फाइव लिख सकते हैं। अब इसको आप गौर से देखें तो क्या है, यदि हम ए को हम समुच्चय ए का एक अवयव ले लें शून्य को छोड़कर, ए का प्रत्येक अवयव जहां A is not equal to zero व्युत्क्रमणीय है तथा ए का प्रतिलोम सिक्स माइनस ए है। शून्य को छोड़कर आप देखें तो इसका प्रकार कैसा आ रहा है, सिक्स माइनस ए। तो प्रत्येक ए बिलोंग्स टू समुच्चय ए का प्रतिलोम सिक्स माइनस ए होगा जहां A is not equal to zero. यही सिद्ध करना था बच्चों।
अब हम इसी सवाल को एक दूसरे मेथड से करने का प्रयास करते हैं। इस मेथड का नाम है जनरल एलिमेंट मेथड। स्क्रीन पे देखें बच्चों, बाय जनरल एलिमेंट मेथड, व्यापक अवयव विधि द्वारा। सबसे पहले हम तत्समक अवयव प्राप्त करते हैं। तत्समक अवयव प्राप्त करने के लिए देखिए, यदि संभव हो तो मान लीजिए संक्रिया स्टार का तत्समक अवयव ई है, तब A star B is equal to A plus B यदि A plus B is less than six जो दिया है, इसका पहले उपयोग करते हैं। जो पहला कथन है A plus B is less than six, तो A star B is equal to A plus B है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर A star E is equal to A तथा E star A is equal to A, तत्समक अवयव की परिभाषा लगाते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब संक्रिया लगाते हैं, ए स्टार ई में संक्रिया लगाओ, A plus E is equal to A, therefore E is equal to A minus A, therefore E is equal to zero which belongs to A. शून्य जो है समुच्चय ए के अवयव हैं। दूसरी ओर हम लेते हैं, आप देखिए वहीं पर दूसरी ओर E star A is equal to A, there implies E plus A is equal to A, there implies E is equal to A minus A, there implies E is equal to zero which is also belongs to A. अब दोनों पक्ष में ई का मान शून्य आ रहा है, अर्थात बराबर है, अतः ई का एक अद्वितीय मान शून्य है, अतः तत्समक अवयव का अस्तित्व है तथा तत्समक अवयव ई का मान शून्य है। अब हम दूसरा कथन लेते हैं। दूसरा कथन के लिए कैसा परिभाषित है, A star B is equal to A plus B minus six यदि A plus B is greater than equal to six, इसका उपयोग करते हैं। अब तत्समक अवयव का परिभाषा लगाते हैं। चूंकि A star E is equal to A तथा E star A is equal to A, ये परिभाषा है। अब हम पहले भाग को लेकर के करते हैं। कंडीशन कौन सा ले रहे हैं बच्चों, A plus B is greater than equal to six के लिए ले रहे हैं। प्रत्येक स्थिति में आपको क्या लेना है, A star B is equal to A plus B minus six लेना है। तो ये हो जाएगा A plus E minus six is equal to A, therefore E is equal to A minus A plus six, अर्थात E is equal to six. E is equal to six which does not belongs to A. E बराबर छः आता है जो समुच्चय ए के अवयव नहीं है। ठीक ऐसे ही दूसरा भाग में भी आप देख सकते हैं, E star A is equal to A, संक्रिया लगाएँ, E plus A minus six is equal to A, सरल करें, E is equal to A minus A plus six, therefore E is equal to six which does not belongs to समुच्चय ए। क्या मतलब? छह तत्समक अवयव नहीं है, अतः संक्रिया स्टार के लिए तत्समक अवयव ई बराबर जीरो है। अब हम दूसरा भाग लेते हैं प्रतिलोम अवयव निकालने के लिए या व्युत्क्रम अवयव निकालने के लिए। बच्चों, चूंकि तत्समक अवयव का अस्तित्व है और उसका मान शून्य है, अतः इसका प्रतिलोम अवयव हमें मिलेगा। चलिए इसके लिए संभव हो तो माना कि बी अवयव ए का प्रतिलोम अवयव है, तब A star B is equal to E होना चाहिए प्रतिलोम अवयव की परिभाषा से, और B star A is equal to E होना चाहिए। अब हम पहला भाग लेते हैं, जब A star B is equal to E, there implies A star A inverse is equal to शून्य, तत्समक अवयव ई का मान रख दिया शून्य, और बी को आपने तत्समक, अ, प्रतिलोम अवयव माना है, ए का प्रतिलोम अवयव बी माना है, इसलिए बी के जगह पर आप ए इनवर्स रखें, तो A star A inverse is equal to zero. अब द्विआधारी संकलन लगाएं इन दोनों के बीच, A plus A inverse is equal to zero, there implies A का inverse is equal to minus A, ठीक है, which not belongs to A, negative तो है ही नहीं, ठीक है, दिख रहे बच्चों, है क्या इसमें? नहीं है। दूसरी ओर देखते हैं, B star A is equal to E, B का मान रखते हैं और ई का मान रखते हैं, there implies A inverse star A is equal to zero, there implies A inverse is equal to minus A, जो कि ए के अवयव नहीं है, ठीक है। ये पहले भाग जब A plus B is less than six, तो A plus B is less than six, ठीक है। अब हम दूसरा भाग लेते हैं, A plus B is greater than equal to six के लिए A star A inverse is equal to zero, E का मान रख दिया। अब परिभाषा कैसा है, A plus B is greater than equal to six के लिए परिभाषा कैसा है, A plus B minus six, तो ध्यान रखिए A star A inverse equal to A plus A inverse minus six is equal to zero, therefore A का inverse is equal to six minus A. ठीक इसी प्रकार A inverse star A is equal to शून्य। अब परिभाषा लगा दीजिए संक्रिया का, A inverse plus A minus six is equal to zero, therefore A inverse is equal to six minus A, अतः ए का प्रतिलोम सिक्स माइनस ए है, जहां A is not equal to zero.
बच्चों, हम एक लास्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये एस बुक का क्वेश्चन है, उदाहरण नंबर उनचास, फोर्टी नाइन, ये पेज बत्तीस में है। मैं ये प्रश्न पढ़ देता हूँ। सिद्ध कीजिए कि समुच्चय वन कामा टू में ऐसी द्विआधारी संक्रियाओं की संख्या केवल एक है जिसका तत्समक एक है तथा जिसके अंतर्गत दो का प्रतिलोम दो है। बच्चों, हम इसको जनरल एलिमेंट मेथड से सिद्ध करते हैं। मेथड का नाम उल्लेख कर देते हैं बाय जनरल एलिमेंट मेथड। ठीक है, तो चलिए क्या क्या दिया उसको पहले नोट कर लेते हैं। माना दिया गया समुच्चय को समुच्चय ए मान लेते हैं, तो ए बराबर समुच्चय ए बराबर वन टू, तत्समक अवयव का मान एक दिया है इसलिए ई बराबर एक, और दो का प्रतिलोम दो दिया है इसलिए दो का इनवर्स बराबर दो। अब यहाँ पर ए क्रॉस ए निकाल लेते हैं। ए क्रॉस ए क्या आएगा, one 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 two, two one two two. द्विआधारी संक्रिया कैसे परिभाषित होता है? मान लीजिए स्टार एक द्विआधारी संक्रिया को दर्शाता है, तो संक्रिया star such that A cross A tends to A एक द्विआधारी संक्रिया है। तब चूंकि तत्समक अवयव की परिभाषा कहता है A star E is equal to A is equal to E star A. चलिए पहला भाग ले लेते हैं, A star E is equal to A, तब A star one is equal to A. ठीक है, अब यहाँ पर A star one is equal to A आ रहा है, इसका मतलब ए के भिन्न भिन्न मान के लिए क्या क्या आता है देखते हैं। ए बराबर वन पर one star one is equal to one which belongs to A, फिर ए बराबर टू लेने पर two star one is equal to two which belongs to A, अर्थात स्टार वन वन बराबर वन, स्टार टू वन बराबर टू। दूसरी ओर हम लेते हैं E star A is equal to A के लिए one star A is equal to A, one star one is equal to one which belongs to A, one star two is equal to two which belongs to A, therefore star one two is equal to two और star one one is equal to one. तो बच्चों यहाँ पर ध्यान रखना है कौन कौन से हमें प्रविष्टियां मिल गई। स्टार वन वन मिल गया, स्टार टू वन मिल गया, स्टार वन टू मिल गया, स्टार वन वन मिल गया। अब कौन सा नहीं मिला उसको खोजना है। ठीक है, इतने में आपको स्पष्ट हो रहा है कि संक्रिया स्टार एक अद्वितीय रूप से परिभाषित है। अब केवल क्रमित युग्म टू टू शेष रह गया, ठीक है। अब चूंकि प्रतिलोम का परिभाषा कहता है A star B is equal to E is equal to B star A. अब हम पहला भाग लेकर के समझते हैं। A star A inverse is equal to E, there implies A star A inverse is equal to one, E का मान रख दिया वन, दिया इन्होंने ई का मान one, there implies two star two का inverse is equal to one. अब two inverse is equal to two दिया है तो टू इनवर्स के जगह में टू रखते हैं, there implies two star two is equal to one. आप देख रहे हैं यहाँ पर बच्चों two star two is equal to one, ठीक है। दूसरी ओर ले लेते हैं A inverse star A is equal to E. अब हम ई का मान रखते हैं, A inverse star A is equal to one, therefore two inverse star two is equal to one. अब हमको दिया है two inverse is equal to two, इसलिए two star two is equal to one. अब दोनों पक्षों में आपको देखने को मिल रहा है क्या, two star two is equal to one. इसका मतलब क्या हुआ कि star two two is equal to one होना ही चाहिए, यानी two operated two is equal to one होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ कि द्विआधारी संक्रियाओं की संख्या केवल एक है। अब इसी एग्जाम्पल को बच्चों आप संक्रिया सारणी से आप समझ सकते हैं। चलिए संक्रिया सारणी आप देखें, चूंकि ए का मान दिया है वन टू, समुच्चय ए बराबर वन कॉमा टू, इसलिए A cross A one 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 two two one two two. अब हमें संक्रिया सारणी बनाने हैं, तो चूंकि ई बराबर वन है अतः तत्समक अवयव का अस्तित्व है, ये स्पष्ट है। अब A star E is equal to A तथा E star A is equal to A. अब हम क्या करते हैं, A is equal to one रखते हैं, तब वन स्टार वन वन होगा, ए बराबर दो रखने पर टू स्टार वन टू होगा, ठीक है। फिर है E star A is equal to A में रखते हैं, ए बराबर वन, तब one star one is equal to one तथा ए बराबर दो रखने पर one star two is equal to two. अब इसके आधार पे हम सारणी बनाते हैं। ये देखिए सारणी, संक्रिया सारणी, स्क्रीन पे देखिए संक्रिया सारणी।
संक्रिया लेफ़्ट कॉर्नर पे सबसे ऊपर स्टार, फिर सबसे ऊपर की पंक्ति में वन टू यानी ए के अवयव, और स्टार के नीचे सबसे बाएँ स्तंभ में ए के अवयव वन टू। अब हम इसको पोस्टिंग करते हैं, प्रविष्ट कराते हैं। One star one is equal to one, one star two is equal to two, फिर two star one is equal to two and two star two is equal to one. ये हो गया संक्रिया सारणी। ठीक है, आखिरी में जो बचा था कौन सा प्रविष्टि, टू स्टार टू का प्रविष्टि, यही बचा था। ठीक है, जो कितना आएगा, टू स्टार टू का प्रविष्टि जो बचा है वो कितना आएगा, उसको हम समझते हैं कि वन कैसे आया। सारणी से स्पष्ट है कि प्रथम पंक्ति और प्रथम स्तंभ वन पर मिलते हैं। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं कि प्रथम पंक्ति तथा प्रथम स्तंभ वन पर मिल रहे हैं, आप देख सकते हैं। इसका क्या मतलब, इसका तत्सम तत्समक अवयव ई बराबर एक है और ई बराबर एक है तो और कहां पर लास्ट जो एंट्री है टू स्टार टू क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए। क्यों, two inverse is equal to two दिया है। आप प्रश्न में देखिए बच्चों, two inverse is equal to two दिया है, यानी दो का व्युत्क्रम दो दिया है, इसलिए टू इनवर्स टू होने के लिए लास्ट एंट्री एक होना चाहिए। ठीक है बच्चों, स्पष्ट है कि ए में द्विआधारी संख्याओं की संख्या केवल एक है, जिसका तत्समक अवयव एक तथा दो का प्रतिलोम दो है। तो बच्चों मैं समझता हूं कि इन उदाहरणों के आधार पर हम द्विआधारी संक्रिया क्या है, द्विआधारी संक्रिया होने के लिए शर्तें कौन-कौन सी हैं, द्विआधारी संक्रिया का संक्रिया सारणी कैसे बनाएंगे, संक्रिया सारणी की विशेषता को ध्यान पर रखते हुए हम द्विआधारी संक्रिया का तत्समक अवयव ज्ञात करना, द्विआधारी संक्रिया में व्युत्क्रमणीय व्युत्क्रमणीयता को परिभाषित करना, और यदि तत्समक अवयव का अस्तित्व है तो हम किसी अवयव का व्युत्क्रम क्या होगा ज्ञात करना, ये हम सभी सीखे हैं। मैं समझता हूं बच्चों आप द्विआधारी संक्रिया को बड़े अच्छे से समझे होंगे, और यदि समझ गए होंगे तो निश्चित रूप से आपको फायदा होगा और प्रश्नावली के लगभग सवाल, सारे सवाल आपसे निश्चित रूप से बनेंगे, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं। Thank you.